जिले के कलेक्टर द्वारा वर्तमान समय में नदियों से रेत उत्खनन एवं परिवहन पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाए जाने के बावजूद भी पिछले कुछ दिनों से लगातार क्षेत्र की नदियों से अवैध रेत उत्खनन एवं परिवहन की खबरें आ रही थी। आज दोपहर को पिपरिया एसडीएम नितिन टाले के निर्देशन में क्षेत्र की दूधी नदी मालनवाड़ा में अवैध रूप से रेत का उत्खनन एवं परिवहन करने वालों पर कार्रवाई की गई, जिसमें स्थल से एक जेसीबी और एक ट्रक को पकड़कर बनखेड़ी पुलिस को सुपुर्द किया गया तथा अवैध परिवहन करने वालों पर अग्रिम कार्रवाई करने हेतु जिले के कलेक्टर महोदय को प्रकरण पेश किया जाएगा। कार्रवाई के दौरान पिपरिया एसडीएम नितिन टाले के साथ पिपरिया तहसीलदार राजेश पौराशी और बनखेड़ी तहसीलदार प्रमेश जैन के अलावा अन्य राजस्व कर्मचारी भी शामिल थे।
क्या कार्रवाई हुई?
आज एसडीएम महोदय के निर्देशन में दूधी नदी मालनबाड़ा में रेत के अवैध परिवहन करते हुए एक डंपर और एक जेसीबी को पकड़ा गया और उसको थाने के सुपुर्द किया गया है।
जी। जी।
अब एसडीएम महोदय के माध्यम से विधिवत प्रकरण बनाकर कलेक्टर महोदय को आवश्यक कार्रवाई के लिए प्रेषित किया जाएगा। ये हमने अभी दो लोग जो हमारे इसमें वाहन करता थे, उनका विवरण हमारे केस में जाएगा, जो दो वाहन चालक थे।
अच्छा। क्या क्या नाम है सर वाहन चालक का?
दो वाहन चालक हैं, बबला बबला पिता गुलाब राजपूत, ग्राम राजोला और रामजाने पिता राम प्रसाद ठाकुर, सुरेला कला।
जी।
आज एसडीएम द्वारा रेत चोरों पर की गई कार्रवाई की सराहना की जानी चाहिए। निश्चित तौर पर इस कार्रवाई से अवैध रेत उत्खनन और परिवहन करने वालों के मन में प्रशासन और कानून के प्रति डर पैदा होगा। जिले के कलेक्टर के सख्त निर्देश के बावजूद भी नदियों से रात दिन रेत का अवैध उत्खनन और परिवहन किया जा रहा है। दिन में तो आज प्रशासन ने अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए कार्रवाई की, लेकिन दिन से ज्यादा नदियों से रेत का उत्खनन और परिवहन रात में किया जा रहा है। इस कार्रवाई के बाद प्रशासन से उम्मीद है कि शीघ्र ही रात में रेत का अवैध परिवहन करने वालों पर इसी तरह की कार्रवाई प्रशासन के द्वारा शीघ्र ही देखने को मिलेगी। वहीं सूत्रों की माने तो रेत के इस गोरख धंधे में बड़े-बड़े माफियाओं का हाथ है। उम्मीद है प्रशासन द्वारा इन पर कार्रवाई करके जनता के सामने इनके नाम शीघ्र ही उजागर किए जाएंगे। वहीं जिला प्रशासन द्वारा जिले में लगने वाले दो दिन के लॉकडाउन के आदेश में आज संशोधन किया गया। देश प्रदेश में लगातार बढ़ते जा रहे कोविड 19 महामारी के मामलों की स्थिति को देखते हुए एवं आने वाले त्योहारों में लोगों के एक स्थान से दूसरे स्थान में आवागमन तथा आपसी मेलजोल के कारण संक्रमण का खतरा बढ़ने की संभावना है। साथ ही त्योहारों के दौरान बाजार में लगने वाली भीड़ को दृष्टिगत रखते हुए पूरे जिले को शनिवार यानी 1 अगस्त से लेकर मंगलवार यानी 4 अगस्त तक 4 दिनों के लिए लॉकडाउन किया जाएगा। इस दौरान अति आवश्यक कार्य अथवा चिकित्सीय कार्य के अलावा लोगों के घर से बाहर निकलने पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा।
लॉकडाउन संबंधी आदेश जिले के अपर कलेक्टर जीपी माली द्वारा आज पूरे जिले के सभी शासकीय अधिकारियों को प्रेषित किया गया तथा जनता से लॉकडाउन संबंधी प्रशासन के नियमों का पालन करने की अपील भी की गई। कोविड 19 महामारी को देखते हुए बनखेड़ी के शासकीय कार्यालयों में सोशल डिस्टेंसिंग तथा सैनिटाइजिंग से संबंधित एहतियात बरते जा रहे हैं। बनखेड़ी के जनपद कार्यालय में लोगों के लिए सैनिटाइजर मशीन लगाई गई तथा लोगों की पहचान करने के लिए लोगों का नाम एवं पता दर्ज किया जा रहा है। जनपद कार्यालय में पदस्थ सुनील कुमार ने बताया कि कार्यालय में कार्यरत अधिकारियों एवं कर्मचारियों द्वारा कार्य के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है।